हेलो फ्रेंड्स, मेरा नाम है तौफीक और आप देख रहे हैं मेरा चैनल Lakshya Studios। तो आज मैं आपको बताऊंगा कि कैसे हम Adobe Illustrator में Group Selection Tool का यूज़ करते हैं। तो चलिए शुरू करते हैं। सबसे पहले तो मैं यहाँ पे कुछ ऑब्जेक्ट्स लेता हूँ और उनको ग्रुप करता हूँ। तो यहाँ पे मैं एक नॉर्मल रेक्टेंगल टूल से एक ऑब्जेक्ट क्रिएट कर देता हूँ और इसी को मैं कॉपी कर लेता हूँ ऑल्ट और लेफ्ट क्लिक से, और कंट्रोल डी या कमांड डी से इसको कॉपी कर लेता हूँ। इन सारों को सिलेक्ट करके अभी देखिए इसको और एक यहाँ पे कॉपी, इसका कलर मैं चेंज कर देता हूँ। तो सपोज़ ये कलर और एक कॉपी, और ये यहाँ पे इसका भी कलर मैं चेंज कर देता हूँ। तो ये यहाँ पे नौ ऑब्जेक्ट्स मैंने क्रिएट किए। तो इनको मैं क्या करूँगा, ग्रुप्स में कन्वर्ट करूँगा। तो सबसे पहले तो इन तीनों को सिलेक्ट करके कंट्रोल जी आप प्रेस कर सकते हो या राइट क्लिक करके ग्रुप कर सकते हो, जो भी आपको आसान लगे। तो इन सबको मैं ग्रुप कर लेता हूँ। तो यहाँ पे कंट्रोल जी, ये देखिए, या ग्रुप कर सकते हो। तो यहाँ पे अगर आप लेयर्स पैनल में देखो तो देखिए यहाँ पे तीन ग्रुप हमें दिख रहे हैं। यहाँ पे अगर इन ग्रुप्स को ओपन करें तो हर ग्रुप के अंदर यहाँ पे तीन ऑब्जेक्ट्स हमारे हैं। तो अभी इन सारों को सिलेक्ट करके इनका एक सेपरेट में अलग से ग्रुप बना देता हूँ। तो देखिए ये मेन ग्रुप और उसके अंदर ये तीन सब ग्रुप यहाँ पे हम हमने बना लिए, क्रिएट कर दिए। तो अगर हम नॉर्मल हमारा जो direct selection tool है उसका अगर यूज़ करें तो ये क्या करता है, सिंगल ऑब्जेक्ट को भले हम ग्रुप में सिलेक्शन कर रहे हैं या पिक कर रहे हैं तो ये सिंगल ऑब्जेक्ट को यहाँ पे ऐसे सिलेक्ट करेगा, जो कौन सा direct selection tool. तो फिर ये टूल क्या करेगा, इसको मैं अंडू कर देता हूँ कंट्रोल जेड। तो देखिए Group Selection Tool क्या करेगा, अभी आपको पता है कि ये एक सेपरेट ग्रुप है, तो यहाँ पे मैं अगर सिंगल क्लिक करूँगा तो ये सिर्फ एक ऑब्जेक्ट को सिलेक्ट करेगा। अगर मैं वापस दोबारा क्लिक करूँगा तो ये इस ग्रुप को सिलेक्ट करेगा। आप देख सकते हो, वापस मैं आपको दिखाता हूँ। देखिए सिंगल पे आपने क्लिक किया तो यहाँ पे ये सिलेक्ट हो गया। वापस मैंने क्लिक किया तो देखिए पूरा ग्रुप यहाँ पे सिलेक्ट हो गया। वापस इस पर अगर मैं क्लिक करूँ तो पूरा इसने मेन ग्रुप सिलेक्ट कर लिया। देखिए कुछ इस तरह से, देखिए वापस ये वन ऑब्जेक्ट, ये फर्स्ट ग्रुप और ये पूरा ग्रुप इसने सिलेक्ट कर लिया। तो इस तरह से हम क्या कर सकते हैं, जो direct selection tool है, direct selection tool नहीं, Group Selection Tool का हम यूज़ कर सकते हैं। देखिए यहाँ पे क्लिक किया ये, तो यहाँ पे हम जो भी हमें चेंज करना है, शेप चेंज करना है या कलर वगैरह चेंज करना है तो हम चेंज कर सकते हैं। ज़्यादातर इसको डिस्प्लेस या कलर चेंज के लिए यूज़ होता है, क्योंकि इससे तो हम शेप तो चेंज नहीं कर सकते। शेप चेंज के लिए हमें क्या करना पड़ेगा, जो हमारा Selection Tool है उसका यूज़ करना पड़ेगा। तो इसको मैं अंडू कर देता हूँ। तो एक प्रैक्टिकल आपको एग्जांपल मैं दिखा देता हूँ, इसको नीचे कर लेता हूँ यहाँ पे।
कलर हम चेंज कर सकते हैं। तो यहाँ पे देखिए, यहाँ पे एक illustrator मैंने लिया है जो कि वेक्टर illustrator है। तो यहाँ पे अगर आप देखें तो ये देखिए ये पूरा ग्रुप है, अगर आप देखें तो ये ग्रुप है। तो अगर सपोज़ यहाँ पे जो ग्रे कलर की स्ट्रिप्स हमें दिख रही हैं या स्ट्राइप्स हमें दिख रही हैं, तो सपोज़ उसका कलर मुझे चेंज करना है, तो इसमें क्या होगा, नहीं तो अगर ये Group Selection Tool नहीं होता तो इसमें टाइम लग सकता है, लेकिन ग्रुप सिलेक्शन का यूज़ करके हम क्या कर सकते हैं, देखिए ग्रुप सिलेक्शन सिंगल क्लिक किया, वापस एक बार क्लिक किया तो पूरा ग्रुप इसने सिलेक्ट कर लिया। तो हम यहाँ पे चेंज कर सकते हैं जो भी कलर हमें चाहिए। तो यहाँ पे मैं ब्लैक कलर ले लेता हूँ कुछ इस तरह से, ये देखिए यहाँ पे सिलेक्शन ये कुछ इस तरह से हम कर सकते हैं। तो इसको मैं ब्लैक ही रख देता हूँ। तो कुछ इस तरह से Group Selection Tool का यूज़ किया जाता है। सिमिलर जो ग्रुप हमने क्रिएट किए उसको सिलेक्ट करने के लिए ग्रुप सिलेक्शन का यूज़ किया जाता है। इलस्ट्रेशंस जो रहते हैं इस तरह के, वहाँ पे ये बहुत ज़्यादा यूज़ किया जाता है। तो ये था कि ग्रुप सिलेक्शन का यूज़ कैसे किया जाता है Adobe Illustrator में। तो आशा करता हूँ कि ये वीडियो आपको यूज़फुल लगा होगा। अगर यूज़फुल लगा तो वीडियो को लाइक ज़रूर कीजिएगा, मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा। तो इस वीडियो में बस इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए bye bye and see you and I see you.